uttar pradesh police जहां कानून व्यवस्था के मुद्दे पर जागरूक होती नजर आ रही है, वहीं उन्होंने नारी सप्ताह सुरक्षा मनाया, जिसमें अच्छा रिस्पांस आया, छात्राओं ने बढ़ चढ़ कर हिस्सेदारी ली। अब यूपी पुलिस ट्विटर हैंडल के जरिए देश में नहीं विदेश में भी अप्रवासी रह रहे भारतीयों को सुविधा देने जा रही है। पूरी जानकारी के लिए हमारे साथ मौजूद हैं यूपी पुलिस के मुखिया DGP ओपी सिंह साहब। हम उन्हीं से जानकारी लेंगे कि क्या सर नई योजना देने जा रही है यूपी।
अ, सही कहा आपने, हम यूपी की ट्विटर सेवा को एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ले जाना चाह रहे हैं। अ, पूरे देश में और साथ कर हमारे प्रदेश में ट्विटर सेवा जो है बहुत ही लोकप्रिय और बहुत ही उपयोगी है और उसका लोगों ने फ़ायदा उठाया, जनता अभी भी उसका फ़ायदा उठा रही है। हम काफ़ी सिटीजन फ्रेंडली हैं अपने ट्विटर सेवा के माध्यम से, हम उनके कंप्लेंट्स को सुन रहे हैं। कई कई दशाओं में और कई स्थानों पर तो हमने एफआईआर तक दर्ज कराया है। एक तरह से एक सोशल मीडिया एफआईआर है जो हम कराते रहे हैं ई एफआईआर के अलावा। लेकिन अब एक वक्त आ गया है कि हम सोशल मीडिया के इस कार्य को और भी एक्सपेंड एक्सटेंड करें। और कल हमारी बातचीत हुई एक वहाँ के टैक्स कंसल्टेंट से, सुप्रिया से, जो वहाँ रहती हैं, और उन्होंने अपने पति के साथ आकर मुझसे मुलाकात की और ये कहा कि क्यों ना हम यूके चैप्टर खोलें और उस यूके चैप्टर से हम दोनों संबंधों को और प्रगाढ़ करें, पुलिस के रिलेट पुलिस पुलिस रिलेटेड संबंधों को। जैसे यूके में बहुत सारे उत्तर प्रदेश के लोग रह रहे हैं, अगर वहाँ पे एक ट्विटर हैंडल किया जाए, उसका लॉन्च किया जाए तो और उसको फिर हम लिंक कर दें अपने यूपी यू ट्विटर सेवा से, तो उनकी समस्याएं जितनी भी हैं, जो उनके रिलेटिव्स, माता पिता, रिश्तेदार सब जो रह रहे हैं यहाँ पे, उनकी समस्याओं को हम देख सकते हैं और त्वरित गति से उनका निस्तारण कर सकते हैं। यही बात लागू होती है अन्य देशों के लिए, यूएसए में, गल्फ़ कंट्रीज़ में, जिन लोगों में जिन जो जो लोग वहाँ रह रहे हैं। तो इसी को हमने मद्देनज़र रखते हुए एक digital friend of UP police शुरू किया है और सुप्रिया को हमने, जो टैक्स कंसल्टेंट हैं, उनको हमने वहाँ का कोऑर्डिनेटर नियुक्त किया है। हम तलाश कर रहे हैं कि अन्य जगहों पर भी हम किसको किसको कोऑर्डिनेटर बनाएं और इससे जो है हमें सबसे बड़ा बल मिलेगा कि प्रदेश के बारे में जो जानकारी है, एक तो पुलिस की समस्याओं के बारे में और अदरवाइज़ भी विकास के बारे में बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं। अभी आपने देखा इन्वेस्टर समिट हुआ, उस इन्वेस्टर समिट में लोगों को निवेश करने का एक बहुत अच्छा माहौल मिला, क्योंकि यहाँ की कानून व्यवस्था, अपराध की स्थिति में बहुत सुधार हुआ है। साथ ही साथ हमारे हमने बहुत सिटीजन फ्रेंडली सेवाएं शुरू की हैं। यूपी हंड्रेड है, वन ज़ीरो नाइन ज़ीरो है, ई एफ I R है, और भी बहुत सारी वेरिफिकेशंस के बारे में सेवाएं हम शुरू करने जा रहे हैं कि पुलिस वेरिफिकेशंस डिफरेंट डिफरेंट जगहों में, लॉस्ट एंड फाउंड का एक बहुत अच्छा ऐप हमारे पास है। इन सभी चीज़ों को कैसे हम लोगों तक पहुंचाएं, देश में रहने वाले, प्रदेश में रहने वाले लोग इसके बारे में जानते हैं, लेकिन विदेशों में जो हमारे उत्तर प्रदेश के लोग रह रहे हैं उनको इसकी जानकारी और उनका लाभ कैसे मिल पाए, ये हमें लगता है कि ये ट्विटर हैंडल जो हम लॉन्च कर रहे हैं और चैप्टर्स जो बना रहे हैं तो उससे बहुत होगा। और यही कारण है कि हमने इस लॉन्च, इस ट्विटर हैंडल को लॉन्च करने का सोचा, जिसे हम पूरे विदेश में रहने वाले लोगों के लिए कर सकते हैं। साथ ही साथ बहुत समय में ये भी स्थिति होती है कि भ्रामक न्यूज़ पैदा की जाती है। कोई वीडियो है वो बहुत पुराना है, उसको अभी सर्कुलेट किया जाता है और uttar pradesh police के बारे में कई ऐसी चीज़ें बताई जाती हैं जो गलत हैं, भ्रामक हैं। इन सब चीज़ों के बारे में भी हम सचेत हैं, चैतन्य हैं और हम चाहेंगे कि इस ट्विटर सेवा के माध्यम से उन सब चीज़ों पर भी विराम लग सके।
सर, एक और बड़ा सवाल ये है कि इसकी मॉनिटरिंग का क्या ज़रिया होगा, किस तरीके से उसकी मॉनिटरिंग होगी, उस पर कुछ बताएं।
देखिए, डीजीपी मुख्यालय के स्तर पर हमारे पब्लिक रिलेशन ऑफिसर हैं जो इसको मॉनिटर करेंगे, बहुत स्ट्रॉन्ग मॉनिटर होगा वहाँ से। और साथ ही साथ जनपदों में हमारी जो सोशल मीडिया सेल है, उस सोशल मीडिया सेल को हम और भी सशक्त बनाएंगे और उन्हें हम सशक्त बनाते हुए उन्हें बहुत इंटीग्रेट करेंगे। तो हमें लगता है कि जोन के माध्यम पे, रेंज के माध्यम पे, ज़िले के माध्यम पे और डीजीपी मुख्यालय के माध्यम पे ये एक चारों तरह से एक इंटीग्रेटेड ऐप होगा, इंटीग्रेटेड टूल होगा जो कि विदेशों में रहने वाले चैप्टर्स के साथ लिंकअप रहेगा। तो मैं समझता हूँ कि इससे हमारी जो उपयोगिता है और भी कई गुना बढ़ जाएगी और उससे हम काम कर पाएंगे।
सर, एक आखिरी सवाल, यूपी पुलिस जो ट्विटर हैंडल पे आज काफ़ी नाम कमा रही है, लगता है कि अब कुछ ज़मीनी हकीकत पे दिख भी रहा है, लेकिन एक एंटी सोशल एलिमेंट जो होते हैं वो कैसे भी किसी भी तरीके से किसी भी प्लेटफॉर्म से यूपी का जो एक परसेप्शन है वो बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं, क्या लगता है उस पर लगाम कैसे लगेगी?
देखिए, आपको अभी मालूम होगा हमारे नाम पे, डीजीपी के नाम पे एक फेक ट्विटर हैंडल शुरू किया गया था, उसको हमने अभी परसों पकड़ा है। उसमें उसमें बच्चे जो हैं वो गोरखपुर के बच्चे जो हैं उसको हैंडल कर रहे थे। तो मैं समझता हूँ कि कोई भी ऐसा सोशल मीडिया का माध्यम नहीं होगा सोशल मीडिया का जिसको हम नैप नहीं कर सकते हैं। और अभी हाल में ही हम साइबर क्राइम को भी बहुत सशक्त बनाने जा रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि one on the one hand अगर साइबर क्राइम हमारा बहुत स्ट्रांग रहेगा, रोबस्ट रहेगा, और दूसरी तरफ सोशल मीडिया के जितने भी टूल्स हैं अगर वो भी स्ट्रांग रहेंगे, तो हमारी जो मैन पावर है, हमारे जो डेडिकेटेड ऑफिसर्स हैं, वो इन सब चीज़ों पर एक कड़ी निगाह रखेंगे और जो भी इस तरह की बातें होंगी वो भले देर से हों लेकिन स्वतः उसका निस्तारण होगा।
धन्यवाद। ये थे हमारे साथ यूपी पुलिस के मुखिया डीजीपी ओपी सिंह साहब, जिन्होंने बताया कि ज़रूरत पड़ी तो हम ज़मीन पर उतरकर भी ट्विटर को सफल बनाएंगे और अब ये देखना जब पड़ेगा कि आगे सफल होने से कैसे ये ट्विटर सेवा आम अप्रवासी भारतीयों को भी मदद मिलेगी। कैमरा पर्सन हमजा अहमद के साथ मैं विजय त्रिपाठी, Expose India, लखनऊ।